Hello everyone, my name is Chandan Singh and welcome to my channel. So guys, beginners के लिए न्यूज़पेपर सीरीज है ये, द हिंदू का फ्रंट पेज है गाइस। ये भी एक हादसा से रिलेटेड है तो BNGRS को आसानी से समझ में आएगा। जिस दिन पॉलिटिक्स वाला होगा, कुछ बैंकिंग वाला होगा, वहां पर हम देखेंगे कितनी प्रॉब्लम आती है। चलिए गाइस, इसको देखते हैं फटाफट। देखिए यहाँ लिखा है कि 10 किल्ड। मैं बार बार कहता हूँ कि अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म है हेडलाइन के अंदर तो वो पैसिव माना जाएगा, कई बार मैं कह चुका हूँ, नहीं तो आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में ज़्यादातर दिखाई देगा। तो 10 किल्ड का मतलब है कि 10 people have been killed या वर किल्ड। इन ब्लेज, ब्लेज का मतलब है आग, आग में मारे गए, आग लगने में। At COVID nineteen care facility in Vijayawada. तो विजयवाड़ा एक जगह है, वहां पर कोविड नाइन्टीन के लिए कोई मतलब जो हॉस्पिटल रहा होगा, जो केयर फैसिलिटी रहा होगा, जहां पर इन पेशेंट की देखभाल होती थी, वहां पर ये आग लगी है और 10 लोग मारे गए। अब आगे देखते हैं। अगर ऐसे शॉर्ट यहाँ भी देखें, कुछ लिखा है कि 20 पेशेंट्स सफर बर्न्स, तो ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में है कि 20 जो पेशेंट है वो जल गए हैं। सीएम अनाउंसेज, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, 50 lakh each, each to kin of deceased. Deceased का मतलब होता है मृतक, जो मर चुका है। किन का मतलब होता है घर वाले, फैमिली वाले, जो रिश्तेदार हैं, नाते रिश्तेदार हैं। तो 50 लाख मरे हुए के हर एक नाते, जो हर एक बंदा मरा है उसके रिश्तेदारों को 50,000 रुपये मिलेगा। ये बात आगे देखते हैं। छोटी छोटी चीजें नोट कर लीजिए, जैसे डिसीज्ड आपको बार बार टकराएगा, किन आपको कभी ना कभी टकराएगा। देखिए सबसे पहले यहां से लेकर यहां तक में देखते हैं कि ऐसा कौन सा सेंटेंस है जो समझ में नहीं आएगा। टेंस, पैसिव, मॉडल्स आने चाहिए आपको। यह लिखा है कि 10 patient died, past indefinite tense है, 10 पेशेंट मारे गए, मर गए, एंड अनदर 20 सफर्ड बर्न्स, और दूसरे जो 20 हैं वो सफर्ड बर्न्स यानी कि वो जल गए। सफर लगाया जाता है कि उससे वो सफर कर रहे हैं, पीड़ित है, तो सफर्ड बर्न्स, उनको मतलब बर्न इंजरी हुई है। After a fire broke out, तो देखिए आफ्टर का यहाँ इस्तेमाल किया गया है कि ये जो 10 लोग मरे हैं और 20 जो घायल हो गए हैं ये किस चीज के बाद हुए, तो आफ्टर लगा करके न्यूज़पेपर वाले बताते हैं कि आफ्टर ये, तो आफ्टर क्या है, अ फायर ब्रोक आउट। जब आग लग जाती है तो हम बोलते हैं फायर ब्रेक आउट, तो ब्रेक का सेकंड फॉर्म ब्रोक है, फायर ब्रोक आउट। अपने आप अगर आग लग जाए, किसी ने लगा दी है तो set on fire, that somebody set the hospital on fire, ऐसे फायर ब्रोक आउट कहां पर, तो at a private COVID nineteen care centre, ये हो गया। कहां पर है केयर सेंटर, इन विजयवाड़ा। फिर कॉमा है आंध्र प्रदेश, विजयवाड़ा कहां पर है, आंध्र प्रदेश में। फिर यहाँ है कि अर्ली ऑन संडे, तो ये संडे के सुबह सुबह हादसा हुआ। तो इसमें कुछ खास सीखने लायक नहीं था, टेंस का इस्तेमाल किया गया और प्रेपोजिशनल फ्रेजेस एट वेट लगा हुआ है बस। आगे देखते हैं गाइस।
The fire broke out around 5 AM, यहाँ भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, आग लगी अराउंड 5 एम, लगभग सुबह के 5 बजे। On the ground and first floor of hotel Swarna Palace, पहले यहाँ तक देखिए, on the ground and the first floor, यानी कि ग्राउंड फ्लोर पे और फर्स्ट फ्लोर पे, किसके भैया? तो होटल स्वर्णा पैलेस, ये कोई होटल है जिसका नाम है स्वर्णा पैलेस। फिर कॉमा है, कॉमा के बाद कुछ विशेष इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन है, तो विशेष इंफॉर्मेशन को देखते हैं। लिखा है कि which was leased by Ramesh hospitals. Which किसके लिए आया है? विच आपका क्या है? रिलेटिव प्रोनाउन है। विच से जो सेंटेंस बना वो क्या बना? वो क्लॉज बना। कौन सा क्लॉज बना? एडजेक्टिव क्लॉज, क्योंकि नाउन क्लॉज होता है, एडजेक्टिव क्लॉज होता है और एडवर्ब क्लॉज होता है। ये क्या बना? एडजेक्टिव क्लॉज बना। एडजेक्टिव क्लॉज क्या करता है? तो ये जो एंटीसीडेंट है ना, जैसे स्वर्णा पैलेस है, इसके बारे में कुछ कहता है, एंटीसीडेंट के बारे में कुछ कहता है। तो स्वर्णा पैलेस के बारे में क्या कह रहा है कि which was leased, जिसको किराए पे लिया गया था, by Ramesh hospitals, Ramesh hospital के द्वारा, as a COVID nineteen care centre. As a का मतलब है के रूप में, किस रूप में लिया गया था? एक कोविड नाइनटीन केयर सेंटर के रूप में लिया गया था। हो गया क्लियर। तो आपको टेंस, इसमें आपको क्या मिला? टेंस मिला। इसमें क्या मिला? एडजेक्टिव क्लॉज मिला, और उसके बाद आपको एज का इस्तेमाल मिला। तो एडजेक्टिव क्लॉज जो नए लोग हैं अगर नहीं जानते तो मैं आपको सिखा देता हूं, हाथों हाथ सीखते चलते हैं गाइस। गाइस देखिए, एडजेक्टिव क्लॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज़पेपर में आपको हमेशा मिलेगा। आपको जब भी मिलेगा या तो विच वाला मिलेगा या हु वाला, आपको हमेशा ही दिखाई देने वाला है। क्या मतलब है? एक्चुअली अगर हु होगा तो हु के बाद आपको ऐसे लिखा रहेगा कि हु के बाद कोई हेल्पिंग वर्ब भी हो सकता है, you know, मतलब एक पूरा एक सेंटेंस होगा। जैसे ऐसे लिखा होगा कि who is dancing. तो who is dancing का मतलब यहाँ पर ये नहीं है कि कौन नाच रहा है, यहाँ पर मतलब है कि जो नाच रहा है। अगर यहाँ क्वेश्चन मार्क कोई लगा दे who is dancing, तब तो हो गया कि कौन नाच रहा है। लेकिन अगर क्वेश्चन मार्क न रहे तो ये जो who is dancing है यही आपका क्लॉज है। ये who relative pronoun है, तो इससे जो वाक्य बन-, दिखाई दे रहा है ये क्लॉज है। ये काम क्या कर रहा है? एडजेक्टिव का। जैसे गुड होता है ना एडजेक्टिव, तो इतना बड़ा एडजेक्टिव है, तो ये किसी के बारे में कुछ बताएगा, तो वो जिसके बारे में बताएगा ना वो इधर होना चाहिए, इस तरफ होना चाहिए। कैसे? जैसे कि I know the boy, अब I know the boy who is dancing. अब ये हु किसके लिए आया है? इस बॉय के लिए आया है। तो बता रहा है कि मैं उस लड़के को जानता हूं। अब कौन सा लड़का? Who is dancing, जो नाच रहा है। तो उस लड़के के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है कि जो नाच रहा है। इस तरीके से होता है। विच जो है वो इंसानों के लिए तो होगा नहीं, या तो जानवरों के लिए या सामानों के लिए, चीज़ों के लिए, सिचुएशन के लिए होगा। जैसे कि, अ, फायर, मान लो मैं बोलूँ कि fire broke out in Swarna hotel, okay, और फिर मैं बोलूँ कि which, which was leased by, by, by a doctor, मान लो एक डॉक्टर के द्वारा लीज किया गया था, तो ये क्या है, होटल के बारे में बता रहा है कि वो hotel which was lease, leased, जिसको लीज किया गया था डॉक्टर के द्वारा। तो विच से लेकर के डॉक्टर तक जो आप देख रहे हैं इसी को कहते हैं एडजेक्टिव क्लॉज। और ये जो होटल है इसको बोलते हैं एंटीसीडेंट, यानी कि ये जो है इसी के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन दे रहा है, इसलिए है। कई बार लोग कॉमा पे सवाल करते हैं कि कई बार तो कॉमा दिखता है, कई बार कॉमा नहीं दिखता है। तो अगर कोई कॉमा लगा रहा है इसका मतलब है कि जो इन्फॉर्मेशन देना चाह रहा है ये इसेंशियल नहीं है, नहीं भी देता तो चलता, बहुत खास नहीं है। लेकिन अगर कॉमा नहीं है तो फिर वो बहुत खास है, इसके बगैर सेंटेंस में मजा ही नहीं आएगा। उसके मैं अलग से एक वीडियो शायद मैं बना भी चुका हूँ शायद वीडियो, कोई बात नहीं कैसे। जो अगर हम एज की बात करते हैं, एक मिनट, एज की जब आप बात करते हैं तो एज के कई मतलब है। एक तो ऐसा भी मतलब होता है कि as you are a doctor, जैसा कि आप एक डॉक्टर हैं, इसी को आप सिंस भी कह सकते हैं कि since you are a doctor. तो आपको ऐसे भी दिखाई दे सकता है एज कि as you are a doctor you should behave properly, तुम्हें सही से बिहेव करना चाहिए। एक ऐसे भी होता है कि I am working here as a teacher, तो एज अ टीचर का मतलब टीचर के रूप में, यहाँ पर है कि जैसा कि वो एक टीचर है, तो एज का ये भी मतलब है कि जैसा कि you are a doctor, आप एक डॉक्टर हैं। यहाँ पर है कि एक टीचर के रूप में मैं काम कर रहा हूँ। देखें ना कैसे मतलब है। ऐसा भी मतलब हो सकता है, हम्म, कि न्यूज़पेपर में आपको दिखाई देगा कि he has been identified as, मान लो यहाँ लिखा है बिट्टू, एज बिट्टू, तो उसे पहचाना गया एज बिट्टू। तो जिस जो नाम दिखाएगा उस नाम से पहले एज लगाना है, he was identified as Bittu. तो ये सब आपकी छोटी-छोटी चीजें हैं, आगे देखते हैं गाइस। ठीक है, ये हो गया कि which was leased by Ramesh hospital as a COVID nineteen, uh, covid care centre. अब है कि there are about 40 room. देखिए अबाउट का मतलब लगभग भी होता है, देयर का इस्तेमाल आपको बताइए। तो there are about 40 rooms, लगभग 40 कमरे हैं इन द होटल, होटल में। And patients were undergoing treatment, undergo का मतलब है से गुजरना, तो पेशेंट जो है वो ट्रीटमेंट से गुजर रहे थे इन 30, यानी कि 40 में से 30 कमरों में तो पेशेंट थे। Director general of disaster response and fire service department MD Ehsan Raza said. Said आपका वर्ब है, बाकी ये जो इतना बड़ा नाम है वो एक बंदे के पोस्ट वोस्ट से लेकर सब मिला के बोला गया है। तो ये जो एहसान रजा है, इन्होंने कहा कि one patient was charred to death. देखिए चार क्या होता है, चार का मतलब होता है झुलस जाना।
अगर मैं कहता हूं कि चार्ड टू डेथ यानी कि झुलसकर मर गया, तो one person, one patient was charged to death यानी कि झुलसकर मारा गया, इसलिए यहां पर वॉज का इस्तेमाल किया है, was charged to death. And nine had died of S asphyxiation, ये होता है दम घुटने से, तो नौ जो है वो मारे जा चुके थे एसफिक्सिएशन से यानी कि दम घुटने से। Three women were among the victims. अब है कि वो जितने विक्टिम्स थे, जितने लोग मारे गए हैं या घायल हैं, उनमें I think जो मारे गए उन्हीं में थ्री वुमेन यानी कि तीन औरतें थी। विक्टिम का मतलब होता है कि जिनके साथ हादसा हुआ, जो पीड़ित हैं। अकॉर्डिंग टू अवेलेबल इंफॉर्मेशन यानी कि जो भी इंफॉर्मेशन अभी उपलब्ध है उसके अनुसार thirty patients and ten hospital staff were in the hotel turned quarantine centre. इसको क्वारंटीन या क्वारंटाइन भी कह सकते हैं। लिखा हुआ है कि अब तक जो इंफॉर्मेशन है उसके अनुसार 30 पेशेंट और 10 hospital staff were in the hotel turn quarantine centre, यानी कि वो जो क्वारंटाइन जो, जो सेंटर है वो पहले होटल था, इसलिए लिखा हुआ कि होटल टर्न क्वारंटाइन सेंटर, कि ऐसा होटल जो टर्न हो चुका है क्वारंटाइन सेंटर में, उसमें 30 पेशेंट थे, 10 हॉस्पिटल स्टाफ थे। क्लियर है? आगे देखिए, the police, the NDRF and fire service personnel rescued eighteen sorry twenty eight patient. अब रेस्क्यू का मतलब होता है बचाना, तो किसने बचाया? पुलिस ने बचाया, एनडीआरएफ और फायर सर्विस के जो लोगों ने, पर्सनल का मतलब उनके जो कर्मचारी, उन्होंने बचाया 28 पेशेंट को। And shifted 10 bodies to the government general hospital, और 10 बॉडी को शिफ्ट कर दिया, शिफ्टेड 10 बॉडीज कहां पर? गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल मॉर्चुरी में, जहां पर जब बॉडीज है तो मॉर्चुरी में ही जाएंगे, जो शव घर होता है जहां पर लाशों को रखा जाता है वहां पर। The particulars of two patients are not known, जो डिटेल्स है, पर्टिकुलर का मतलब जो डिटेल्स है दो पेशेंट का वो अभी not known है, यानी कि वो पहचान में नहीं है। Said police commissioner B Srinivasulu, ऐसा पुलिस कमिश्नर ने कहा। अब देखिए, one person working at the hotel suffered severe injuries. पहले यहीं तक देख लेते हैं। देखिए अगर बहुत ध्यान से देखिए तो सफर्ड क्या है? आपका वर्ब है। वर्ब से पहले क्या होगा? सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट कौन सा है? वन पर्सन यानी कि एक व्यक्ति। बीच में ये वर्किंग क्या कर रहा है, इसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, you know. जैसे मैं आपको सिखाई देता हूँ, फटाफट सीख लिया कीजिए। देखिए प्रेजेंट पार्टिसिपल, इसका इस्तेमाल कैसे होता है? एक तो इसका इस्तेमाल ऐसे है जैसे आपने देखा कि one person, one person working, मान लीजिए working as a hotel staff, मान लीजिए मैं ऐसे बोलता हूँ, one person working as a hotel staff charred to death, या ऐसे बोलता हूँ hotel staff got injured, injured. तो अगर बहुत ध्यान से देखें तो वन पर्सन गॉट इंजर्ड, यानी कि एक व्यक्ति गॉट इंजर्ड घायल हो गया। तो वन पर्सन आपका सब्जेक्ट है, गॉट आपका वर्ब हो गया, इंजर्ड आपका एडजेक्टिव, यानी कि वन पर्सन गॉट वो हो गया, इंजर्ड घायल। लेकिन ये जो देख रहे हैं working as a hotel staff, इतना बड़ा ये जो जुमला देख रहे हैं ना आप, ये एक फ्रेज है। फ्रेज की पहचान है कि फ्रेज के अंदर अपना कोई सब्जेक्ट वर्ब नहीं होता, you know, कोई अपना कोई कंजंक्शन नहीं होता है, वो क्लॉज के अंदर होता है। तो फ्रेज में क्या है, यहाँ आईएनजी लगा है। किसी किसी फ्रेज में यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होगा, तो आईएनजी हो या वर्ब की थर्ड फॉर्म हो, ये कहलाते हैं पार्टिसिपल। आईएनजी होगा तो कहलाएगा प्रेजेंट पार्टिसिपल, और चूंकि फ्रेज बना रहा है तो प्रेजेंट पार्टिसिपल फ्रेज। काम क्या है, फंक्शन क्या है, एडजेक्टिव है। <laughs> क्लॉज एडजेक्टिव है जैसे, उसी तरीके से ये भी एडजेक्टिव का काम कर रहा है। एडजेक्टिव मतलब क्या, कुछ बताएगा, कुछ इंफॉर्मेशन देगा। किसके बारे में, इस पर्सन के बारे में। यह है एंटीसीडेंट, इसके बारे में बता रहा है। वन पर्सन, कौन सा person, working as a hotel staff, जो कि एज अ होटल स्टाफ काम कर रहा था, गॉट इंजर्ड, घायल हो गया, बस। कैसे पहचानेंगे कि कर रहा था कि कर रहा है? तो अगर टेंस पास्ट में है तो इसको हम पास्ट से पहचानेंगे, प्रेजेंट में है तो प्रेजेंट पहचानेंगे, इस तरीके से। देख रहे हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। जैसे बोलूं कि, कि a man washing, washing clothes in the bathroom died due to electric shock. Okay, यहीं पर रुक जाते हैं। तो अगर बहुत ध्यान से देखें तो अ मैन, एक आदमी, सब्जेक्ट, डाइड मर गया, वर्ब की सेकेंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट हो गया, सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया। यहाँ पर कारण है ड्यू टू इलेक्ट्रिक शॉक, बिजली के झटके के कारण मर गया। लेकिन इस मैन के बाद ये क्या लिखा है, washing clothes in the bathroom, phrase है। वॉशिंग क्या है, आईएनजी है, प्रेजेंट पार्टिसिपल है, पूरा पार्टिसिपल फ्रेज है। क्या काम कर रहा है, एडजेक्टिव का। क्या बता रहा है, वो आदमी जो कि कपड़े धो रहा था बाथरूम में, वो मर गया इलेक्ट्रिक शॉक के कारण। तो कई लोग फ्रेज देते हैं न्यूज़पेपर वाले, और कई क्या करते हो, क्लॉज देते हैं। इसी को अगर वो क्लॉज में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, अब बोर मत होइएगा गाइस, मैं थोड़ा डिटेल में आज जा रहा हूं। जैसे लिखते कि अ मैन, यहां पर लगाते हु, यहां लगाते was washing clothes in the bathroom died due to electric shock. सब कुछ वही है, कुछ नहीं बदला। यहां मैन के बाद क्या आ गया, हु आ गया। हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। फिर एक वॉज आ गया, मतलब ये एक सब्जेक्ट का काम कर रहा है, वर्ब, मतलब पूरा क्लॉज बन गया। Who was यहां से लेके यहाँ तक। ये क्या है? क्लॉज। तो क्लॉज और फ्रेज दोनों काम कर रहे हैं एडजेक्टिव का। एक फ्रेज का काम कर रहा है, क्लॉज का काम कर रहा है। मतलब कहेंगे क्लॉज, कहेंगे फ्रेज, काम फंक्शन क्या है? एडजेक्टिव का ही काम कर रहा है। वो बताएगा, कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन देगा। तो क्लॉज बनाने के लिए हमें अलग से रिलेटिव प्रोनाउन लगाने पड़ेंगे, हु, what, that, ये सब लगाना पड़ता है, तभी जाकर के आप उसको एक क्लॉज बनाएंगे, noun clause, adjective clause, adverb clause. तो फिलहाल आप इतना ही समझिए कि प्रेजेंट पार्टिसिपल हो या पास्ट पार्टिसिपल हो, ये क्लॉज बनाएगा, सॉरी ये फ्रेज बनाएगा और ये क्या काम करेगा? एडजेक्टिव का काम करेगा। और जितने भी रिलेटिव प्रोनाउन होंगे हु और विच वाले, ये आपका क्लॉज बनाएगा, ये भी एडजेक्टिव का ही काम करेगा। इतना बहुत है, आगे देखते हैं। तो ये समझ में आया कि one person working at the hotel, जो कि होटल में काम कर रहा था, सफर्ड सीवियर इंजरी। सीवियर मतलब बहुत अच्छा, गंभीर, सीवियर है, सीवियर मतलब गंभीर इंजरीज हुई किस चीज के बाद? आफ्टर ही जंप। देखिए आफ्टर के बाद पूरा सेंटेंस लगाया है, वो आफ्टर नहीं है कि आफ्टर ईटिंग आफ्टर ड्रिंकिंग, वो भी होता है। अब आफ्टर के बाद एक पूरा सेंटेंस बोल सकते हैं, after he jumped out a window. किस चीज के बाद उसे सीवियर इंजरी हुई? कि जब वो कूद गया, he jumped out of window, खिड़की से कूद गया, window on the first floor. ये विंडो के बारे में है कि विंडो कहाँ था? ऑन the first floor. इसको बोलते हैं प्रेपोजिशनल फ्रेज, ऑन से लेकर यहाँ तक। टू किस लिए कूदा? तो टू के बाद यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये इन्फिनिटिव है। इन्फिनिटिव क्या करता है? पर्पस को दिखाता है। क्यों कूदा? तो पर्पस क्या था? To escape the blaze, blaze से बचने के लिए, ये जो आग है इससे बचने के लिए। तो एक सेंटेंस के अंदर आपको इन्फिनिटिव, आपको फ्रेज, पार्टिसिपल क्या नहीं मिलेगा। आगे देखिए, a criminal case under section 304 2 and 308, यहाँ ओ मतलब 0, 308 of IPC has been registered. देखिए हैज बीन रजिस्टर्ड का मतलब है कि प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है, आपको पैसिव आना चाहिए। आगे देख, देख रहे हैं, registered against the management, management के खिलाफ, किसका management? Of hotel Swarna palace and Ramesh hospital, इन दोनों के मैनेजमेंट के खिलाफ जो है वो केस दर्ज हो चुका है। आगे देखते हैं, the state government set up two committees. Past indefinite tense है, स्टेट गवर्नमेंट आपका सब्जेक्ट है, सेटअप आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म है। स्टेट गवर्नमेंट ने सेटअप किया यानी कि संगठित किया, दो कमेटीज बनाई, क्या करने के लिए? टू कंडक्ट, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इन्फिनिटिव है, पर्पस को दिखाता है। क्या करने के लिए कमेटी बनाई? To conduct a probe. Probe का मतलब क्या है? जांच। ये रट लीजिए, न्यूज़पेपर में आपको प्रोब मिलेगा, probe, investigation, interrogation, tip off, underway, under section 302 और ये सब, ये कुछ रट लीजिए, मिले, मिलेगा ही मिलेगा।
खैर, to conduct a probe into the exact cause of the fire. किस चीज में प्रोब होगा, तो प्रोब के लिए इनटू आया कि probe into what, probe into the exact cause, एकदम जो उचित कारण है, ऑफ द फायर, आग का, एंड अदर लैप्सेस, जो और भी लैप्सेस हुए हैं, that led to the tragedy. That क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है, इसका मतलब है जो, जिसने, led to the tragedy, tragedy का मतलब क्या है कि इतना जो दुखद घटना हुआ है। लेड टू क्या है, लीड से बना है लेड, लीड इसका मतलब मैं आपको पहले समझा देता हूँ गाइस। यहाँ पर देखिए, देखिए लीड टू, मैं अगर ऐसे बोलूं कि this fire, F I R, this fire has led to, led to death of 100 people, क्या मतलब है इसका? फायर हैज लेड टू, तो ये जो चीज है ना, ये जो चीज है, अगर मैं बोलूं कि इस फलाने ने, और यहां बोल दूं लेड टू, यानी कि इसने उत्पन्न किया है, ये जो फायर है इसने उत्पन्न किया है, इसने पैदा कर दिया है, इसकी वजह से क्या हो गया है, डेथ हो गई। अगर मैं ऐसे बोलूं, देखिए, your misbehaviour with your wife can lead to divorce, divorce. अब इसका क्या मतलब है कि आपका ये जो मिसबिहेवियर है कैन लीड टू, ये उत्पन्न कर सकता है, इसकी वजह से डाइवोर्स हो सकता है, ये समझ लीजिए, ये एक लीड टू है। और एक ऐसे होता है कि your misbehaviour can lead you to jail, ये आपको जेल ले जा सकता है। तो अगर ऐसे आ जाए कि कैन लीड, लीड के बाद उस बंदे का नाम लीड you, फिर टू फलानी जगह, इसका मतलब कि आपको वहां तक ले जाएगा। तो या तो ये उत्पन्न करेगा या वहां तक आपको पहुंचा देगा, इस तरीके से। That don't eat fast food, it can lead you to hospital, ये तुम्हें हॉस्पिटल ले जा सकता है भैया। आगे देखिए, probe into exact cause of the fire and other lapses that led to the tragedy, जिसकी वजह से ट्रेजेडी हुआ, जिसने ट्रेजेडी को उत्पन्न किया। Chief minister Y S Jagan Mohan Reddy announced, past indefinite है, ये आपका सब्जेक्ट है, अनाउंस्ड आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म है। उन्होंने अनाउंस किया ex gratia of 50 lakh. Ex gratia का मतलब है कि एक तरीके से जो एक नैतिक जो आप अपना कर्तव्य पूरा कर रहे हैं, 50 लाख का, each to the next of the of kin of the deceased, each to the next of kin, next of the kin of the deceased, यानी कि जो मृतक है उनके जो रिश्तेदार है उनको 50 लाख मिलेगा। The state government said, state government ने कहा negligence on the, negligence on the part of the hospital management in running the COVID centre in the hotel since mid July had been prima facie established. इस सेंटेंस को समझना थोड़ा मुश्किल होगा, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए, the state government said, said तक तो आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट ने कहा। फिर ये जो नेग्लिजेंस है क्या है कि नेग्लिजेंस ठीक है, लापरवाही। फिर प्रेपोजिशनल फ्रेजेस देखे, देखते रहिए जरा, कलर चेंज करें।
लापरवाही, ठीक है जी। ऑन द पार्ट, अच्छा ऑन द पार्ट, ये छोटा सा prepositional phrase, of the hospital management. Part मतलब रोल, उन्होंने क्या रोल निभाया, तो हॉस्पिटल मैनेजमेंट के पार्ट पर जो लापरवाही है। फिर है किस चीज में लापरवाही है, तो in running the Covid centre, Covid centre को रन करने में। प्रेपोजिशन के बाद अगर वर्ब लगाना है तो आईएनजी लगाना पड़ता है। कहां पर, तो इन द होटल, होटल के अंदर कोविड सेंटर को रन करने में जो भी मैनेजमेंट में लापरवाही है, तो स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है कि जो नेग्लिजेंस है सिंस मिड जुलाई, मिड जुलाई से लेकर अब तक had been prima facie, prima facie का मतलब है कि ऊपरी तौर से वही स्टैब्लिश किया गया है, यानी कि ऊपरी तौर से ये लापरवाही को स्टैब्लिश किया गया है कि हाँ इनकी लापरवाही। आगे देखिए, ऑन अगस्त सिक्स, छह अगस्त को, कोई डेट हो तो ऑन का इस्तेमाल होता है, अगर ये डेट नहीं होता तो इन अग-, इन अगस्त होता, अगस्त में तो इन अगस्त, सितंबर में इन सितंबर, लेकिन पंद्रह अगस्त को on fifteen August. In a similar incident, ये छोटे छोटे जुमले हैं, इन अ सिमिलर इंसिडेंट, खास इसी तरीके के घटना में eight Covid nineteen patients were killed, आठ जो कोविड नाइनटीन के पेशेंट है वो मारे गए इन अ फायर, एक आग में, एट श्रेय हॉस्पिटल, जो श्रेय हॉस्पिटल में आग लगी, इन गुजरात कैपिटल अहमदाबाद, गुजरात के कैपिटल अहमदाबाद में। ठीक है गाइस, तो बस यही छोटा सा वीडियो है। I hope कि आपके समझ में आया होगा कि कैसे हम सेंटेंसेस को तोड़ेंगे। इसके अंदर आपको टेंस, पैसिव, क्लॉज, इन्फिनिटिव, छोटी-छोटी चीजें लगी रहती है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.